Hello everyone, hello everybody, very good evening to all of you. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है BYJU'S एग्जाम प्रेप के bpsc यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है अभिषेक सिंह और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं इस सेशन में। तो दोस्तों, आज फोर्टी नाइन्थ डे है हमारे इस क्रैश कोर्स प्रोग्राम का और मैं आप सभी के सामने लेकर के उपस्थित हो चुका हूं द मॉक टेस्ट नंबर सेवेंथ। तो मेक इट श्योर कि आप सभी लोग सेशन से जुड़ जाइए फटाफट से, और जैसे ही सेशन से जुड़ते हैं तो इसको आप शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के बीच में। तो बिना किसी फर्दर डिले के आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। आशा करता हूं कि आप सभी के लिए आवाज और वीडियो दोनों एकदम बेहतर आ रहे होंगे। ऑलराइट, और किसी भी प्रकार का कोई भी इश्यू होगा so guys do not hesitate to tell me in the comment box. तो दोस्तों बेसिकली अगर बात करें, आप लोगों ने ऑलरेडी क्रैश कोर्स के काफी सारी क्लासेस की होंगी, बट अगर आपने अभी तक नहीं की है तो आज भी आपके पास टाइम है, जल्द से जल्द जाइए और डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक्स को क्लिक करिए, पूरा का पूरा सीरीज है उसको आप देखिए और हमारे स्टीम फैकल्टीज अलग-अलग सब्जेक्ट्स पढ़ाएंगे आपको। अगर अभी तक आप हमसे अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर नहीं जुड़े हैं सो मेक इट श्योर कि आप फटाफट ज्वाइन कर लें और कुछ भी कुछ करें, लेकिन संडे को, इस संडे को शाम को सात बजे हर संडे को आप मॉक टेस्ट का एनालिसिस अटेंड करना ना भूलें। तो स्टार्ट करते हैं आज मॉक टेस्ट सेवेंथ का एनालिसिस। पहला प्रश्न आप सभी के सामने है। गुड इवनिंग एवरीबॉडी, जो, जो लोग जुड़ चुके हैं, Nasreen Ansari ji and Ramita Singh, Chandra Spriha, Chanda Kumari, good evening to all of you. और बाकी दोस्त भी जितने जुड़े हैं सभी को नमस्कार और सभी का बहुत बहुत अभिनंदन। तो पहला question, which of the following places is known for the Tughlaq coins? निम्नलिखित में से कौन से स्थान को तुगलकी सिक्कों के लिए जाना जाता है? बताइए कौन से स्थान को तुगलकी सिक्कों के लिए जाना जाता है, ये बताना है आप सभी को। इसका आंसर फटाफट से आंसर करिए। और जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि 10 second 12 second is enough, right? Even though आप थोड़े से टाइम और ले सकते हैं, बट दोस्तों जितना आसान क्वेश्चन उतना ही तेजी से आंसर देना चाहिए। Good evening Aarti ji, Jyoti Bhardwaj, Ashwini Kumar, a very good evening to you. Alright, so guys, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, तिरहुत। भाई तिरहुत से जो है काफी सारे है ना सिक्के मिले हैं तुगलक कालीन, और इसीलिए तिरहुत जो है वो फेमस भी है। इनफैक्ट बिहार की लोकल हिस्ट्री में आप लोगों ने पढ़ा भी होगा कि तिरहुत से जो है वो तुगलकी सिक्के काफी अधिक मात्रा में मिले हुए हैं, काफी अधिक संख्या में। In fact Riddhi Kumari ji very good evening, Geeta Kumari good evening to all of you. Alright, now Which of the following statements is are correct about the Buddhism and Jainism? दोस्तों तिरहुत मैप में कहां पर है, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा तिरहुत के बारे में, ऑलराइट, इसीलिए मैंने थोड़ा सा उसको है ना बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं बताया। बट अगर आप में से कोई ऐसा नया हो जो ये ना जानता हो, ठीक है ना, कि तिरहुत जो है वो बिहार में कहां पड़ता है, तो दोस्तों आप सब जानते होंगे या जानना चाहिए आपको कि तिरहुत का जो डिवीजन है बेसिकली, है ना, जो कि लगा हुआ है किससे, जो कि लगा हुआ है आपके आ, कह सकते हैं कि नेपाल और पूर्वी उत्तर प्रदेश के कोने से, राइट। तो that is the part which is termed as the right Tirhut, alright. अब आगे बढ़ते हैं इस प्रश्न में कि which of the following statements is are correct about Buddhism and Jainism, यानी कि बौद्ध धर्म और जैन धर्म के बारे में कौन सा कथन सही है। ऋषभनाथ प्रथम जैन तीर्थंकर थे। जैन धर्म ने ईश्वर के अस्तित्व को मान्यता प्रदान की, राइट, लेकिन उन्हें जिन से नीचे रखा। जैन धर्म ने ईश्वर के अस्तित्व को मान्यता प्रदान की जबकि बौद्ध धर्म ने नहीं प्रदान की, या उपरोक्त में से कोई नहीं, या एक से अधिक चीजें सही हैं। Good evening Shivani Sinha ji, Avani Verma ji, Bhaskar Kumar, Aditi Raj, very good evening to all of you. बताइए सर, इस प्रश्न का सही उत्तर बताइए सभी लोग फटाफट से। और यार मॉक टेस्ट में थोड़ा सा एडिशनल आबादी, थोड़ी सी जनता, अभी देश में इतनी आबादी है, बिहार पीएससी अटेम्प्ट करने वाले लोगों की इतनी आबादी है, आपके इतने सारे दोस्त बिहार पीएससी लिख रहे होंगे, सबको ले आइए और चैलेंज करिए भाई पचास प्रश्नों को हल करवाने का। Let us सी कितने लोग कर पाते हैं सही, कितने क्वेश्चन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा भाई? इस प्रश्न का सही उत्तर आंखों आंखों से साफ साफ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर डी होगा कि उपरोक्त में से कोई नहीं से, है ना, इसको आप अगर इग्नोर कर दें तो एक से अधिक वाला जो है, एक से अधिक वाला जो है आपको नजर आ जाएगा। ऋषभनाथ या ऋषभदेव जो है, है ना, जो भी आप अलग-अलग सोर्सेस में अलग-अलग नाम माने जाते हैं, तो ऋषभनाथ या ऋषभदेव जो है ये पहले जैन तीर्थंकर थे, सभी को पता है। जैनिज्म ईश्वर के अस्तित्व को स्वीकार तो करता है पर जिन से नीचे रखता है, ये भी सही बात है, ये भी सही बात है। जैनिज्म ने ईश्वर के अस्तित्व को स्वीकार किया लेकिन बुद्धिज्म ने नहीं किया, ठीक है ना। इसको हम पार्शियली सही मान सकते हैं क्योंकि बौद्ध धर्म जो है वो ईश्वर के बारे में, आत्मा के बारे में एग्नोस्टिक रहता है, अर्थात अज्ञेय, राइट, अज्ञेयवादी रहता है, कहता है कि भाई हमें पता नहीं है, नो कमेंट्स, ऐसा है ना, ना तो स्पष्ट एक्सेप्ट करता है ना ही स्पष्ट रूप से ये रिजेक्ट करता है बौद्ध धर्म, ठीक है ना। तो कम से कम दो तो हंड्रेड परसेंट सही है, तीसरा पार्शियली सही है, तो जाहिर सी बात है more than one of the above is the right answer. Who among the following was given the responsibilities of Anushilan Samiti when its branch was established in Patna in 1913? Guys, ये तो आपके लिए काफी आसान क्वेश्चन होगा, बताइए फटाफट से कि पटना अनुशीलन समिति की जिम्मेदारी किसको दी गई थी, ठीक है ना, बताइए फटाफट। Good evening Raja Babu ji, very good evening Mukesh ji, good evening. बताइए सर, पटना अनुशीलन समिति की जो है स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी, और आप सभी को बताना है इसका सही जवाब। मेरे ख्याल से आंसर सबको पता होगा भाई, ठीक है ना, आंसर सबको पता होना चाहिए। इसका सही आंसर क्या होगा? आंसर होगा option number right, option number B. देखिए इसमें क्या है दरअसल में ऑप्शन नंबर ए आंसर होना चाहिए, पता नहीं ऑप्शन नंबर बी कैसे शो कर रहा है दरअसल में। गाइज ध्यान रखिएगा, सचिंद्रनाथ सान्याल जो है that is the right answer, ठीक है ना, Sachindranath Sanyal is the right answer. इसमें बी शो कर रहा है but B is not the right answer. Okay, A इनका ज्यादा बड़ा रोल था, सचिन सान्याल का ज्यादा बड़ा रोल था, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। इसीलिए एग्जाम में आपको ए आंसर मार्क करना है, इसमें कोई दो राय नहीं है। Okay, alright, A is right answer. 1913 में this was established by Sachin Sanyal, ठीक है। और बंकिम चंद्र मित्रा जो है, राइट, बंकिम चंद्र मित्रा जो है, इनको जिम्मेदारी दी गई थी इसको लीड करने की, है ना, इसको लीड करने की कि भाई बिहार में जो ऑपरेशंस होंगे, ठीक है ना, वो कौन लीड करेगा, वो बंकिम चंद्र मित्रा, सचिन सान्याल इसके फाउंडर, बंकिम चंद्र मित्रा इसके सेक्रेटरी थे, ठीक है ना। तो इसीलिए इसमें ऑप्शन बी दिया, बट दोनों जन का योगदान था, फाउंडर ए ही होगा, इसमें डाउट नहीं। In the Mansabdari system introduced by Akbar, what was the lowest rank? Mansabdari प्रथा में निम्नतम रैंक क्या थी भाई, जरा बताइए आंसर फटाफट से सभी लोग। मनसबदारी प्रथा में सबसे निम्नतम या सबसे निचली या कहें तो निम्नतम रैंक क्या थी? 10, 20, 30, 50, बताइए। मनसबदारी प्रथा क्या होती है, लोवेस्ट रैंक क्या थी इसमें, ये सारी चीजें आप लोगों को बतानी है फटाफट से। आंसर प्लीज, जल्दी जल्दी आंसर करिए भाई। अभी तक सिर्फ एक आंसर आया है राजा बाबूजी का, और बाकी तो मेरे ख्याल से किसी का अभी तक आंसर नहीं आया है। मनसबदारी का क्या होता था भाई, इसमें देखो आंसर लोगों ने देना शुरू कर दिया, बहुत बढ़िया आंसर जिन लोगों ने दिया है, most of them are saying कि इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। क्या ये सही आंसर है, आइए चेक करते हैं। तो इसका आंसर ऑप्शन ए ही होगा भाई, 10 लोवेस्ट रैंक थी, सबको पता होना चाहिए, ठीक है ना। हालांकि अकबर के समय में जो सबसे ऊंची रैंक थी, सर्वोच्च रैंक थी जो, वो 5000 की रैंक हुआ करती थी। कितने की? 5000 की रैंक हुआ करती थी। एक्सेप्शनल कंडीशंस में 5000 से ऊपर की रैंक दी जाने लगी थी अकबर के शासन के अंतिम वर्षों में, और औरंगजेब के समय तक आते आते तो साढ़े सात हजार, दस हजार तक की रैंक्स और लेटर मुगल्स में आते आते पंद्रह हजार तक की रैंक्स होने लग गई थी, है ना। मतलब एक मजाक बन गया था एक तरीके से मान लीजिए। तो 10 is the answer A. Okay, 10 minimum, 5000 maximum, ठीक है ना। Now good evening Rosie Parveen ji, very good evening. Which ruler of the Vijayanagar empire was called Praudha Devaraya? Praudha Devaraya किसे कहा जाता था, है ना? Harihar second, Devaraya second, first, Bukka first, Devaraya second. बताइए sir. Who among the following rulers was called as Praudha Devaraya? बताइए सर, प्रौढ़ देवराय किसे कहा जाता था? आंसर फटाफट करिए, फटाफट से आंसर करिए भाई। ऑलराइट, तो गाइज इसका सही आंसर क्या होगा? मेरे ख्याल से आप लोगों को पता होगा, देवराय सेकंड जो है इनको प्रौढ़ देवराय कहा जाता था। ओके, देवराय सेकंड को प्रौढ़ देवराय इसलिए कहा जाता था क्योंकि अक्सर देखो दो देवराय थे, लेकिन प्रौढ़ का मतलब होता है एल्डर या मैच्योर या बड़ा, है ना। तो इस कंडीशन में देवराया सेकंड जो है, राइट, देवराया सेकंड जो है ये ज्यादा महान शासक माना गया, ठीक है ना, ज्यादा महान शासक माना गया, और इसलिए इसको देवराय सेकंड को प्रौढ़ देवराय कहा जाता था। I think आप लोगों ने, आप लोग जानते होंगे कि ये 1422 से लेकर के और मेरे ख्याल से 1442 के या 44 के आसपास तक, मेरे ख्याल से हाँ 44 या 46 तक रूल करते हैं। लगभग 22-24 साल के आसपास इनका रूल रहता है। और इतना ही नहीं, ये काफी मशहूर रहते हैं अपने, अपने स्कॉलरशिप के लिए, अपने रिफॉर्म्स के लिए, और इनके एक और टाइटल के तौर पर इम्मादी देवराया भी इनको कहा जाता है, ठीक है ना, इम्मादी देवराया भी इनको कहा जाता है। ऑलराइट, तो राइट आंसर क्या होगा? Option number D, Devaraya second होगा। Next question, the coronation of the Rama in the wooden painting is an example of which school of the painting? बताइए सर, लकड़ी की, है ना, लकड़ी की पेंटिंग में या लकड़ी की फ्रेम में राम का राज्याभिषेक किस चित्रकला शैली का एक उदाहरण है? तंजौर, हैदराबाद, मालवा, मेवाड़। बताइए। रिद्धि कुमारी जी बिल्कुल सही कह रही हैं कि 1422 से 46 तक था, है ना। वो थोड़ा सा रूलर्स का टेन्योर वगैरह अपने को बहुत ज्यादा एक्यूरेट तरीके से रटने की जरूरत नहीं पड़ती, अगर अप्रोक्सीमेट भी मालूम है that is okay, right. Chronology is more important than that. इसका आंसर बताइए बड़ा, राम का राज्याभिषेक किस चित्रकला शैली का उदाहरण है? वही राम का राज्याभिषेक जो है मैं आपको बता दूं, ये आंसर होगा तंजौर। हाँ जी, तंजौर आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए। अगर आप लोगों ने मेरी क्लास अटेंड की होगी वो जिसमें मैंने कल्चर में पेंटिंग वगैरह बताया था, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि तंजौर आर्ट्स की एक पहचान होती है, वो ये है कि भारत के पौराणिक, है ना, पौराणिक कथों, है ना, एवं महाकाव्यों, एवं महाकाव्यों से संबंधित, राइट, संबंधित एवं, है ना, एवं काफी ज्यादा वाइब्रेंट या अत्यधिक, है ना, प्रज्वलित, है ना, अत्यधिक प्रज्वलित किस्म की पेंटिंग्स बनाते हैं। तो आप जरा देखेंगे तो आप समझ जाएंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूं। आप देखिए जरा, चाहे वो शिव जी का फैमिली फोटोग्राफ हो, है ना, शंकर जी, पार्वती, गणेश जी, कार्तिकेय जी, है ना, शेर और बुल, सब चूहा वगैरह सब एक साथ में, मोर वगैरह सब लोग एक साथ में, या चाहे तो इस प्रकार की फोटोज हो जहां पर राम सीता का राज्याभिषेक हो रहा है, जिसमें, जिसमें जो है उनके भाई बंधु और नारद तथा हनुमान जी और ब्रह्मा विष्णु, मतलब विष्णु तो खुद ही है यहाँ पर, राम ब्रह्मा और शिव भी मौजूद हैं। तो ये सारी चीजें क्या इंडिकेट करती हैं दरअसल में, काफी, है ना, काफी ज्यादा आ, कह सकते हैं कि पौराणिक, है ना, थीम पर ये बनाते थे। मैं इसको मैथोलॉजिकल कहने जा रहा था, बट मैथोलॉजिकल मैं शब्द प्रयोग ज्यादातर नहीं करता हूं, because of the things की एपिक्स जो हैं अभी रामायण और महाभारत, इनके सीन्स को आप मैथोलॉजिकल सीन्स पूरी तरीके से तो नहीं कह सकते हैं। There are certain elements which are undergoing the research, तो जब तक वो प्रूफ नहीं होता तब तक वो क्या है, एक तरीके का, है ना, मिथ। हालांकि उसमें कुछ हिस्सा, है ना, that is, that may not be the myth. बिल्कुल कैलेंडर के जैसा, हाँ जी हाँ जी, सुगंधा शर्मा जी और Nupur Tiwari ji, very good evening to you. Bang Bhasha Prakashik Sabha was founded in which year? बताइए फटाफट, बंग भाषा प्रकाशिक सभा की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1827, 31, 36 या फिर 38? बताइए, बंग भाषा प्रकाशिक सभा इसकी स्थापना कब की गई थी? आंसर फटाफट से बताइए सर, बंग भाषा प्रकाशिक सभा की स्थापना कब की गई थी, जल्दी बताइए। तो देखिए भाई, यहां पर सही आंसर मेरे ख्याल से आप लोग सभी लोग दे पाएंगे फटाफट से, राइट, सभी लोग दे पाएंगे आंसर, है ना, जल्दी बता दीजिए जरा। तो डी डी और uh, मेरे ख्याल से अभी लोगों ने आंसर देना शुरू भी नहीं किया है ढंग से, बट इसका राइट आंसर क्या होगा मैं आपको बता दूं, ऑप्शन नंबर सी होगा, सबको मालूम होना चाहिए। 1836 में राजा राम मोहन रॉय के मृत्यु के पश्चात उनके सहयोगियों ने, उनके सहयोगियों ने क्या किया कि बंग भाषा प्रकाशिक सभा की स्थापना की है और कई बार, कई बार जमींदारी एसोसिएशन से कहीं ज्यादा पहले, जमींदारी एसोसिएशन अठारह सौ, अ, जो है अड़तीस में, उससे दो साल पहले इसकी स्थापना को ऐसा माना जाता है कि ये सबसे पहला पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन इंडिया में हो गया, ठीक है ना। तो that is about भाषा प्रकाशिक सभा। Which of the following rivers is not a tributary of river Ganga? Ganga की सहायक नदी इनमें से कौन सी नहीं है? बालासोन, पुनपुन, बागमती, कोसी। बताइए सर, गंगा की सहायक नदी इनमें से कौन सी नहीं है? बालासोन, पुनपुन, बागमती, कोसी। बताइए राइट आंसर फटाफट से बता दीजिए जरा, क्या होगा इसका, फटाफट बताइए। ऑल राइट, तो गाइज इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए? इसका सही उत्तर होना चाहिए right option number, right option number A Balason. Okay, option number A Balason. अरे बहुत बढ़िया अभिषेक जी, मतलब ये तो आपने सही कह दिया सर, मैं ना, मेरा नेट स्लो चल रहा होगा इसलिए आंसर शो नहीं करता जल्दी से। That's very good. Actually एक चीज होती है जिसको लेटेंसी कहते हैं, है ना, आप तो जानते ही होंगे उसके बारे में, ठीक है ना, तो that is the reason. तो गाइज ऑप्शन ए बालासोन जो है, दरअसल में आपने अगर ध्यान दिया हो तो गंगा की सहायक नदियों में अक्सर हम लोगों ने पढ़ा भी है, जानते भी होंगे कि उत्तरी और दक्षिणी सहायक नदियों में अगर आप देखें तो आपको ज्यादातर दिख जाएंगी, चाहे वो क्यूल हो, अजय नदी हो, फल्गु हो, पुनपुन हो, सोन हो, कर्मनासा हो, ये सब क्या है, दक्षिणी सहायक नदियां हैं। और उत्तरी सहायक नदियों में आपको घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती, कमला, कोसी, राइट, महानंदा, ये सब दिखती हैं। दरअसल में जो बालासोन नदी दिख रही है वो आपको महानंदा की सहायक नदी, महानंदा की सहायक नदी जो है ये है ना, ये होती है, ठीक है ना, ये होती है। ऑलराइट, तो आगे चलते हैं नेक्स्ट पे। The solid portion of the earth is called the lithosphere, the crust, the plane, continents. स्थलमंडल, पर्पटी, मैदान, महाद्वीप, क्या कहते हैं इसको? सॉलिड पोर्शन को फटाफट बताइए जरा, तो राइट, जल्दी जल्दी बताइए, बताइए सर।
All right, so good evening everybody. Rajesh sir जुड़ चुके हैं, गुड इवनिंग सर। सर का बहुत बहुत स्वागत है। और आई थिंक बच्चे तो सब भली भांति परिचित होंगे सर से अच्छी तरीके से, यूपीपीसीएस में एकदम जबरदस्त तरीके से सर आपको पढ़ाते हैं। तो गाइज इसका आंसर क्या होगा भाई? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, स्थलमंडल, ठीक है ना। पर्पटी नहीं सर, सॉलिड पोर्शन को कहते हैं लिथोस्फीयर, टॉप मोस्ट लेयर को कहते हैं क्रस्ट, टॉप मोस्ट लेयर को कहते हैं क्रस्ट। अगर मैं आपसे कहूं कि ये जो है अर्थ है, तो अर्थ के ऊपरी हिस्से को क्रस्ट कहते हैं। इसी क्रस्ट में, इसी क्रस्ट में क्या-क्या चीजें आती हैं? इसी क्रस्ट में आता है आपका लिथोस्फीयर, ओके, इसी में आता है आपका हाइड्रोस्फीयर और इसी में आता है आपका बायोस्फीयर, ठीक है, बायोस्फीयर। ये सब क्रस्ट के ऊपर ही आते हैं, ठीक है ना। और इसके ऊपर अगर आप जाएंगे तो एयर जो इलाका है, एयर वाला, that is called as atmosphere. क्या बोलते हैं उसको? एटमॉस्फेयर, ठीक है ना। तो that is the answer everybody, ठीक है। ऑलराइट, तो इस चित्र को देख करके I think सभी को क्लियर हो गया होगा कि अर्थ क्रस्ट के ही हिस्से हैं लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और बायोस्फीयर, ठीक है ना। बायोस्फीयर का ही दोनों हिस्सा लिथो और हाइड्रो, क्योंकि इसी दोनों में जीवन उपस्थित है, और है ना, और एटमॉस्फेयर जो एयर वाला पोर्शन है, ठीक है ना। Next question, the primitive subsistence agriculture is widely practised by many tribes specially in. आदिम निर्वाह कृषि विशेष रूप से कई जनजातियों द्वारा व्यापक रूप, कई जनजातियों द्वारा में, कई जनजातियों में व्यापक रूप से प्रचलित है, कहां पर बताइए सर? अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, मध्य अमेरिका या कहां पर? फटाफट से आंसर करें इस क्वेश्चन का जल्दी जल्दी। अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, मध्य अमेरिका या इनमें से कोई नहीं, या फिर एक से अधिक। ऑलराइट, तो गाइस आंसर देखते हैं भाई क्या होगा। आप सभी लोग जानते हैं इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा। दरअसल में देखिए क्या है कि अगर आज की तारीख में आप देखें, अगर आज की तारीख में आप देखें तो उपरोक्त में से एक से अधिक इसका सही जवाब होगा, क्योंकि प्रिमिटिव सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर क्या बोलते हैं, उसका एक और नाम क्या होता है? शिफ्टिंग कल्टीवेशन मेरे दोस्तों, शिफ्टिंग कल्टीवेशन। ओके, तो शिफ्टिंग कल्टीवेशन की अगर बात करें तो दुनिया में कई सारे अलग अलग है ना देश, अलग अलग महाद्वीपों में आपको शिफ्टिंग कल्टीवेशन के एग्जाम्पल्स वो मिलते रहते हैं। ऑलराइट, तो ये जो है ध्यान रखिएगा, शिफ्टिंग कल्टीवेशन मतलब अफ्रीका में, एशिया में, साउथ अमेरिका में, कई कई जगहों पर जो है वो ये प्रैक्टिस किया जाता रहा है, ठीक है ना। खासकर भारत में आप किन इलाकों में शिफ्टिंग कल्टीवेशन देख सकते हैं, तो मोस्टली आप नॉर्थ ईस्टर्न इलाकों में शिफ्टिंग कल्टीवेशन देखते हैं, जहां पर इनको क्या कहा जाता है, झूम कहा जाता है, झूम, ठीक है ना। ऑलराइट, नहीं आगे बढ़ते हैं। Which of the following is uh, or are natural factors impacting the erosion? ठीक है ना। ऑलराइट, बताइए सर कि इसमें से प्राकृतिक कारण जिनके चलते है ना अपरदन होता है वो कौन से हैं? जलवायु, टोपोग्राफी, वेजिटेशन, या इनमें से कोई भी नहीं, या फिर इनमें से एक से अधिक? बताइए। Exactly Khushboo ji, slash and burn है ना, वही कल्टीवेशन, बिल्कुल। बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? राइट, इरोजन को अफेक्ट करने वाली, इंपैक्ट करने वाली नेचुरल फैक्टर्स इसमें से कौन होंगे? सभी लोगों को इसका आंसर ऑलरेडी पता होना चाहिए। Option number D is the right answer, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि टोपोग्राफी और क्लाइमेट और वेजिटेशन, ये तीनों ही चीजें, ये तीनों ही चीजें जो हैं वो इरोजन को प्रभावित करती हैं। जैसे कि अगर कहीं पर डेंस वेजिटेशन है, यानी घनी वनस्पतियां हैं, घना जो है आवरण है वनस्पतियों का, वहां पर अपरदन की दर वो कम होगी, है ना। कहीं पर क्लाइमेटिक कंडीशंस एक्सेसिवली हार्श हैं, वहां पर ज्यादा बारिश होती है या फिर ज्यादा तेजी से हवाएं चलती हैं, वहां पर रेट ऑफ इरोजन जो है वो हाई होगा। इस प्रकार से आप कह सकते हैं तीनों ही चीजें इंपैक्टफुल रहती हैं। Which of the following states in India is least densely populated? ठीक है ना, लीस्ट डेंसली पॉपुलेटेड, सबसे कम घनी आबादी वाला राज्य कौन सा है? Arunachal, Manipur, Nagaland, Sikkim. Right answer please. What should be the right answer of this question? बताइए फटाफट से, सही उत्तर क्या होगा इस प्रश्न का? तो गाइज इसका राइट आंसर क्या होगा? मेरे ख्याल से इतना समय बिल्कुल नहीं लगना चाहिए, क्योंकि ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है, बहुत पुराना सा क्वेश्चन है, बार बार पूछा गया है और अभी भी क्योंकि नया डेटा अवेलेबल नहीं है तो पुराने डेटा से काम चलाना पड़ेगा। That is Arunachal Pradesh 2011 के आंकड़ों के अनुसार अगर बात की जाए तो अरुणाचल प्रदेश में जो जनसंख्या घनत्व है ये लगभग 17 व्यक्ति है ना, 17 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर के घनत्व पर है, ठीक है ना, ये चीज इसका है। ऑलराइट, now Bihar में कितना है भाई?
एक सौ दो, that is the number for Bihar, ठीक है ना। Now Great Bitter Lake is located in which country? Okay, Great Bitter Lake जो है ये कौन से देश में स्थित है? ऑलराइट, तो फटाफट आंसर करिए इसका जरा, क्या होगा। ऑलराइट, बताइए जल्दी से, ग्रेट बिटर लेक जो है ये कहां है? ऑलराइट तो गाइस, इस प्रश्न का सही उत्तर मेरे ख्याल से आप सभी को पता होना चाहिए। ग्रेट बिटर लेक कहां होना चाहिए, ये भी एक बात बहुत महत्वपूर्ण है, तो ध्यान रखिएगा। इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मिस्र या इजिप्ट, है ना। Egypt is the right answer. Great Bitter Lake आप लोग अगर ध्यान देंगे तो जब आप स्वेज कैनाल की बात करते हैं, ठीक है ना, स्वेज कैनाल की बात करते हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा कि यहां पर, है ना, यहां पर जो स्वेज कैनाल का पूरा का पूरा रास्ता है, है ना, ये जो कैनाल है दरअसल में इसी के रास्ते में एक झील जो खारे पानी की, काफी खारे पानी की झील है इनफैक्ट, वो पड़ती है और उसे कहते हैं ग्रेट बिटर लेक। एक 1960 के दशक में मेरे ख्याल से उन्नीस सौ पैंसठ सड़सठ के आसपास एक ग्रेट बिटर लेक एसोसिएशन भी बना था, ठीक है ना। आप लोगों को क्लास के बाद थोड़ा सा हो सके तो उसके बारे में भी पढ़िएगा, ठीक है ना। दरअसल में अभी हाल ही में क्या हुआ था कि स्वेज नहर में एक जहाज, है ना, वो कह सकते हैं कि क्रॉस सेक्शनली खड़ा हो गया था, जिसके चलते काफी मतलब कंजेशन की स्थिति बन गई थी, तो उसके चलते स्वेज नहर काफी चर्चा में भी थी, ठीक है ना। ऑलराइट, तो आगे बढ़ते हैं। What is the what is called what is called the small pieces of rocks which move around the sun? Okay, so the small pieces of rocks which move around the sun, what are they called as? सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाने वाले चट्टानों के छोटे छोटे टुकड़े क्या कहलाते हैं, बताइए। Asteroids, small plant, meteoroids, galaxy. What is the answer of this question? फटाफट से आंसर करिए भाई इस क्वेश्चन का। सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाने वाले चट्टानों के छोटे छोटे टुकड़े क्या कहे जाते हैं? एस्टेरॉइड, स्मॉल प्लांट, मेटेरॉइड, बताइए। देखिए भाई इसका सही जवाब होगा right, option number right, option number C, right. हालांकि ध्यान रखिएगा इसमें, इसमें दरअसल में जो आंसर होगा मैं आपको बता दूं, मेटेरॉइड जो है, है ना, मेटेरॉइड कोई भी एक ऐसा सब्सटेंस, कोई भी ऐसा सब्सटेंस जो कि क्या करता है, है ना, जो कि रॉकी या metallic fragment of an asteroid, comet या प्लैनेट, ठीक है ना, ये जो है उसको मेटेरॉइड कहते हैं। यहां पर आंसर अगर ऑप्शन नंबर सी दिया हुआ है, राइट ना गाइस, चट्टानों के छोटे छोटे टुकड़े, चट्टानों के छोटे छोटे टुकड़े सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाते रहते हैं और उनमें से, उनमें से कई बार ऐसा होता है, कई बार ऐसा होता है जो कि वो है ना कहां पर चले आते हैं, अर्थ के, है ना, अर्थ के कह सकते हैं कि अर्थ के ग्रेविटेशनल जोन में चले आते हैं। तो एस्टेरॉइड जो होगा, राइट, एस्टेरॉइड जो होगा, राइट, इसका आंसर होना चाहिए एस्टेरॉइड, क्योंकि उल्का पिंड जो है सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाएं ऐसा जरूरी नहीं है। These are the, right, these are the portions, okay, these are the portions which are actually located, located in the solar system, जो सोलर सिस्टम में होते हैं, लेकिन वो इधर उधर भटकते रहते हैं, कभी किसी दूसरे प्लेनेट के सेक्शन में चले जाते हैं, लेकिन सूर्य का चक्कर लगाने वाले जो हैं उनको हम लोग एस्टेरॉइड कहते हैं, क्षुद्र ग्रह कहते हैं। क्या कहते हैं? क्षुद्र ग्रह कहते हैं, ठीक है ना। और इन क्षुद्र ग्रहों के टुकड़े, कॉमेट्स के टुकड़े, ये सब क्या होते हैं? मेटेरॉइड होते हैं। क्या होते हैं? मेटेरॉइड होते हैं। तो आंसर ऑप्शन ए होना चाहिए, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए। Now difference between asteroid and meteoroid, देखिए एस्टेरॉइड क्या होता है, आप ध्यान रखिएगा कि मार्स और जुपिटर, मार्स और जुपिटर के बीच में ढेर सारे छोटे छोटे, है ना, बॉडीज हैं, ऑलराइट, ढेर सारे छोटे छोटे बॉडीज हैं जिनको कि क्षुद्र ग्रह या एस्टेरॉइड कहा जाता है, जो कि आप ये मान के चलिए कि जैसे अगर ये मंगल का ऑर्बिट है और ये बृहस्पति का ऑर्बिट है, ठीक है ना, तो इसके बीच में ये बिल्कुल अरेंज हुए पड़े हैं बढ़िया तरीके से, और ये लोग अपना एक अलग ही चक्कर लगाते रहते हैं सूरज के चारों तरफ, ठीक है ना। अब इनमें से कोई एक आधा टूट के थोड़ा भटक भटक गया या टकरा गया कहीं से, और उसका जो टूटा हुआ हिस्सा बचा रहेगा वो स्पेस में यहां वहां भटकता रहेगा सोलर सिस्टम में, that will be called as the meteoroid, called as the meteoroid. जब वो मेटेरॉइड क्या होता है, सपोज धरती की तरफ चला आ रहा है और एटमॉस्फेयर में चमकता हुआ सा नजर आएगा, तो अब उसे कहेंगे मीटियोर। क्या कहेंगे? मीटियोर। और जब वो मीटियोर धरती तक पहुंच गया तब उसे मीटियोराइट कहेंगे। क्या कहेंगे? मीटियोराइट, ठीक है ना। तो मीटियोराइट और मीटेरॉइड और मीटियोर, ठीक है ना, ये सब तीनों के तीनों एक ही चीज के अलग-अलग रूप होते हैं, ठीक है ना। एस्टेरॉइड इन सबसे काफी अलग और बिल्कुल बड़ा और रेगुलर पाथ में चलने वाला एक ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है ना। ऑलराइट, now बिल्कुल बिल्कुल एस्टेरॉइड बेल्ट में मौजूद होता है, है ना, बिल्कुल बढ़िया। Which of the following languages has the status of a classical language? Guys एकदम हलवा सा क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन है, बताइए फटाफट से कि क्लासिकल लैंग्वेज या शास्त्रीय भाषा का दर्जा किसे प्राप्त हुआ है इसमें से? पंजाबी, गुजराती, तेलुगु और हिंदी। बताइए गाइस, इसका आंसर देने के लिए तो मेरे ख्याल से आपको है ना दस सेकंड का समय भी नहीं लगना चाहिए। इसका आंसर क्या होगा? सबको पता है, तेलुगु होगा, क्योंकि हमारे देश में शास्त्रीय भाषाओं की अगर बात की जाए तो संस्कृत, ठीक है ना, तमिल, ओके, तमिल, तमिल के अलावा जो है मलयालम, ओके, इसके अलावा जो है तेलुगु एवं कन्नड़ा, कन्नड़ा, ओके, ये भाषाएँ, इसमें एक और जोड़ लीजिए ओडिया, ठीक है ना, ओडिया। तो ये जो भाषाएँ हैं दरअसल में इनको शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है, यानी कि कुल मिलाकर के हमारे पास छह ऐसी लैंग्वेजेस है, six such language are there जिनको कि शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है, ठीक है ना। ना आगे बढ़ते हैं। Which of the following is enforceable in court of law in India? Bharat में कौन सा है ना, भारत के किसी भी न्यायालय में वाद योग्य है? बताइए sir. Good evening Rituraj ji, very good evening. बताइए इनमें से कौन सा न्यायालय में वाद योग्य है? Right to freedom of religion, right to life and personal liberty, equal pay for equal work, none of the above, more than one of the above. बताइए सर। आज कितने क्वेश्चन है सुगंधा जी? हर Mock Test में आपको पचास क्वेश्चन मिलेंगे। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? आपको दिख चुका होगा ऑलरेडी, ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। कई लोग जो है वो ए अगर मार्क कर रहे हैं तो गाइस यार ए नहीं होगा, ध्यान रखिएगा, क्योंकि right to life and personal liberty article twenty one, twenty five से 26, ये सब क्या है? These are all fundamental rights. मतलब कि ये तीनों के तीनों या दोनों ऑप्शन जो हैं ये हैं लीगली राइट, लीगली एनफोर्सिएबल या आप कह सकते हैं लीगली जस्टिसेबल, ठीक है ना, ठीक है। That is why answer option number D होगा। Next question, which amendment act provided the provision of anti defection law in 1985? किस संशोधन अधिनियम के तहत दल बदल विरोधी कानून का प्रावधान किया गया? सत्रहवें क्वेश्चन का आंसर बता दीजिए फटाफट से। अच्छा, ऋतुराज जी जो हैं वो रिमझिम जी हैं, अरे बहुत बढ़िया। हाँ।
इसका सही जवाब क्या होगा? मेरे ख्याल से आप सभी लोग अच्छी तरीके से जानते हैं। मैंने आपको क्लास में भी करवाया था जब अपन एप्लीकेशन पर क्लासेस कर रहे थे, या फिर आपको सर ने करवाया क्रैश कोर्स में। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, बावनवां संशोधन, ठीक है, फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है, जिसके अंतर्गत क्या किया गया, एंटी डिफेक्शन लॉ लाया गया, यानी कि दल बदल विरोधी कानून लाया गया, जिसके तहत क्या होता है कि अगर आप किसी पार्टी के सदस्य हैं, उस पार्टी के टिकट पर आपको चुनाव लड़ने को मिला, आप जीत गए चुनाव, और आपने क्या किया, सदस्य, संसद का सदस्य रहते हुए या विधानसभा का सदस्य रहते हुए आपने पार्टी रिजाइन करके और दूसरी पार्टी ज्वाइन कर ली, तो उस पार्टी के पास अधिकार रहेगा कि स्पीकर से आपके सदस्यता को अयोग्य घोषित करने की सिफारिश कर सकता है या रिक्वेस्ट कर सकता है, ठीक है ना। तो ये जो चीज है, इसमें हालाँकि ध्यान ये बात का रखिएगा कि कई बार इसकी आलोचना की जाती है ये बोल करके कि ये किसी एक व्यक्ति को, राइट, ये किसी एक व्यक्ति को क्या करता है, अपनी विचारधारा को हमेशा के लिए स्थायी करने की बात कहता है, जबकि विचारधारा एक ऐसी चीज है जो समय के अनुसार, है ना, या समावेष्टि के अनुसार जो है वो बदल जानी चाहिए, ठीक है ना। ऐसा कई सारे लिबरल थिंकर्स मानते हैं। हालाँकि, है ना, अब वो बात अलग है कि, है ना, कई लोग विचारधारा को एकदम जकड़ के रखना चाहते हैं, ठीक है ना। खैर कोई दिक्कत नहीं है, right answer option number C होगा। बावनवां संशोधन उन्नीस सौ पचासी में किया गया था और आज भी आप देखें कि अलग-अलग राज्यों में ये लागू होता है। Who among, right, who among the following appoints a special officer for linguistic minorities? अल्पसंख्यकों के लिए भाषाई, है ना, भाषाई आयोग का विशेष अधिकारी कौन नियुक्त करता है? बताइए, फटाफट से बताइए जरा। Quickly reply to this question everyone. I think आप सभी को लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज के बारे में जरूर पता होगा, है ना, और uh, इसके बारे में अगर आपको पता होगा तो आपको इसका आर्टिकल वगैरह सब अगर याद है, अगर आर्टिकल नहीं याद है तो आपको जरूर याद होना चाहिए, ठीक है ना। <clears throat> नाउ तो देखिए भाई, इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा राइट ऑप्शन नंबर बी, भारत के राष्ट्रपति। तो दोस्तों भारत के राष्ट्रपति जो हैं दरअसल में special officer for the linguistic minorities, ठीक है ना, इसकी नियुक्ति करते हैं। क्या करते हैं? इसकी नियुक्ति करते हैं। अब ये नियुक्ति जो है ध्यान रखिएगा आर्टिकल नंबर 350 बी के अंतर्गत की जाती है, 350 बी के अंतर्गत की जाती है। और ये प्रावधान क्या हमारे संविधान में शुरू से था क्या? तो जी नहीं, हमारे संविधान में इस प्रावधान को जोड़ा गया था कब? सातवें संविधान संशोधन से, ठीक है ना, संविधान संशोधन अधिनियम से वर्ष 1956 में जोड़ा गया। इसके साथ 350 ए भी जोड़ा गया था, जहां पर भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए, ठीक है ना, भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए जो है विशेष प्रावधान किए गए थे, जैसे कि, है ना, जैसे कि हर बच्चे को अपने जिस भी वो राज्य में रह रहा हो उसमें अपनी मदर टंग या अपनी मातृभाषा में उसको प्राथमिक शिक्षा मिलनी चाहिए, या राज्य ऐसी कोशिश करेगा कि उसको मिले। ये बात 350 ए में कही गई है, ठीक है ना। Next question, who among the following determines the salary and allowances of the prime minister? और प्रधानमंत्री के वेतन और भत्तों का निर्धारण कौन करता है? भारत का राष्ट्रपति, सीएजी, पार्लियामेंट, कैबिनेट सेक्रेटरी। ये तो यार क्या मजाक वाला क्वेश्चन है, बताओ जरा जल्दी जल्दी आंसर फटाफट से, क्विकली रिप्लाई करिए फटाफट आंसर इसका। भारत के प्रधानमंत्री के वेतन और भत्तों का निर्धारण कौन करता है? जल्दी जल्दी आंसर करें फटाफट से। ऑल राइट, <clears throat> तो गाइज I think इसका आंसर भी आप लोग ऑलरेडी जानते होंगे। ओके, क्या होगा इसका आंसर भाई? ऑप्शन नंबर सी होगा, संसद होगा। क्यों? क्योंकि सभी को पता है कि प्रधानमंत्री को प्रधानमंत्री पद पर नहीं बल्कि उनको सांसद होने के नाते उनको क्या मिलती है? उनको वेतन या उनको सैलरी मिलती है ना। हिंदी में उसको वेतन या उर्दू में क्या कहेंगे? तनख्वाह कहेंगे, तन, तनख्वाह, है ना। तो दरअसल में उनको सैलरी किसकी मिलती है? सांसद होने के नाते। तो कौन डिसाइड करेगा? पार्लियामेंट डिसाइड करेगा। यहां तक कि इन लोगों की सैलरी भी कौन डिसाइड करता है? पार्लियामेंट डिसाइड करती है। हालांकि कैबिनेट सचिव की सैलरी जो होती है, ध्यान रखिएगा, that is fixed, that is fixed, ठीक है ना। और ये जो सैलरीज होती हैं, these are right under the aegis of the civil services provisions, ठीक है ना, उनके अंडर में आता है, ठीक है ना। ऑल राइट, बहुत अच्छी बात। राजेश सर भी हैं क्लास, अच्छा सर, सर बहुत बढ़िया, सर अगर है क्लास में तो ये तो मेरे लिए आशीर्वाद वाली बात है भाई, है ना, बहुत अच्छी बात है सर हैं तो। तो I think इसका सही आंसर आप सभी लोग जान चुके हैं, संसद। अच्छा, एक चीज आपको मैं और बता दूं कि यहां पर आपको ध्यान ये रखना है कि जब कोई मिनिस्टर बन जाता है ना, सांसद वगैरह कोई मिनिस्टर बन जाता है, तो उस सांसद को मिनिस्टर होने के नाते समचुरी अलाउंस मिलता है। क्या मिलता है? समचुरी अलाउंस मिलता है, ठीक है ना। तो वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा रहता है, हालांकि वो काफी मिनिमम अमाउंट रहता है, अगर आप देखें तो थ्री थाउजेंड तक रहता है। और कैबिनेट मिनिस्टर्स के लिए अगर मिनिस्टर ऑफ स्टेट की बात करेंगे तो हजार रुपए का, और आपके डेप्यूटी मिनिस्टर्स के लिए करेंगे तो छह सौ रुपए के रहता है, ठीक है ना। Now which article in the constitution deals with the appellate jurisdiction, okay, of the Supreme Court in regard to the criminal matters, right, बताइए।
सुप्रीम कोर्ट के, है ना, सुप्रीम कोर्ट के अपीलीय क्षेत्राधिकार में आपराधिक मामलों का अपील, उससे रिलेटेड कौन सा आर्टिकल है? एकदम इजी क्वेश्चन, बताइए। इस इजी क्वेश्चन का सबसे पहले आंसर देखें कौन करता है, बताइए सर, कौन करता है सबसे पहले इस प्रश्न का सही आंसर? राइट आंसर क्या होना चाहिए? देखो आप सभी को मालूम है कि 131 से क्या शुरू हो जाता है और 130 है ना 134 ए तक क्या चलता रहता है, ठीक है ना। तो बताइए फटाफट से। ऑलराइट, तो ये एक नाम जो है मेरे सामने जो चैट में दिख रहा है, ये शायद तिब्बतन भाषा में लिखा हुआ सा लग रहा है या चाइनीज भाषा में लिखा हुआ सा लग रहा है, ठीक है ना। तो गाइज ये जो आपको बताना है क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होता है ऑप्शन नंबर राइट ए 134। देखो जरा ध्यान से कि 131 की बात करेंगे तो that is related to the original jurisdiction, किससे रिलेटेड है? ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन से रिलेटेड है। 132 की बात करेंगे तो provides for the appellate jurisdiction. अगर बात करेंगे 133 की तो सिविल अपील्स की बात करता है, ठीक है ना। 134 की बात करेंगे तो क्रिमिनल अपील्स की बात करता है, और 134 ए की बात करेंगे तो that talks about the right certificate from the high court या certification of high court for any matter, for any matter suitable, right, suitable to be appealed at Supreme Court. यानी किसी भी मामले को सुप्रीम कोर्ट में अपील दाखिल करने के लिए उपयुक्त माना गया है, इस बात का, इस बात का जो सर्टिफिकेट रहता है वो हाई कोर्ट प्रोवाइड करता है 134 ए के अंतर्गत, ठीक है ना। सबका चालान कट गया है, बहुत बढ़िया यार, क्या आंसर दिया था सब लोगों ने। 132 सी, अच्छा अच्छा 132, चलो चलो कोई दिक्कत नहीं है ना। तो क्रिमिनल मैटर्स में 134 is the right answer. Next question, what is retirement age of the chief election commissioner? ये तो यार अब बता ही दो, है ना, चूरन क्वेश्चन, बहुत बढ़िया, राइट। बताइए सर इसका आंसर बताइए। इलेक्शन कमीशन है ना, चीफ इलेक्शन कमिश्नर के रिटायरमेंट की उम्र क्या है? इतना जान लीजिएगा कि काफी बुजुर्ग हो जाएँगे तब रिटायर्ड होंगे, है ना, बिना बुढ़ापा आए रिटायर्ड नहीं होने वाले। बताइए क्या होगा इसका सही जवाब? मुख्य चुनाव आयुक्त की सेवानिवृत्ति की आयु क्या है?
ऑल राइट, तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा option number, option number C, पैंसठ वर्ष। भाई देखो, सबको मालूम है कि चाहे वो सीएजी हो, ठीक है ना, चाहे वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो, ठीक है ना, या फिर अगर बात करें कि वो सुप्रीम कोर्ट का जज हो, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का जज हो, या फिर वो यूपीएससी का चेयरपर्सन या मेंबर हो, ठीक है ना, यूपीएससी का चेयरपर्सन या मेंबर हो, इन सब के लिए कुछ कॉमन है, कुछ डिफरेंट है। सिर्फ अगर सुप्रीम कोर्ट के जज भाई साहब को अलग कर दीजिए तो इनके लिए 65 ओनली रहता है, बाकी सब के लिए, इन तीनों के लिए 6 या 65 का एज लिमिट रहता है, ठीक है ना, एज लिमिट रहता है। गॉट it? तो 6 साल या 65 साल में जो भी पहले पूरा कर लेंगे उसी पे रिटायर्ड हो जाएँगे। ऑलराइट, तो यहां पर C option is the right answer. Bank repurchase the repurchases the securities deposited with RBI at which rate? Bank जो है रिजर्व बैंक के पास जमा की गई प्रतिभूतियों की फिर से खरीद किस दर पर करता है? बताइए सर, ये आंसर तो सभी लोगों को बताना चाहिए। क्विकली आंसर करें, फटाफट से आंसर करें इस क्वेश्चन का। ओके, तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? इस प्रश्न का सही उत्तर आपको बताना है जल्दी से जल्दी, राइट ना। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए होगा भाई, रेपो रेट होगा। क्या होगा? रेपो रेट होगा। दरअसल में रेपो रेट क्या होता है? रेपो रेट मतलब कि है ना, जिस रेट पर <clears throat> क्या करते हैं भाई, जिस रेट पर रिजर्व बैंक क्या करता है, रिटर्न करता है बैंकों को, that is called as the repo rate, ठीक है ना, रेपो रेट। ऑलराइट, now अब इस पर अगर देखेंगे, ध्यान रखेंगे तो गाइज नेक्स्ट जो होगा, राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन जो होगा that will be minimum calorie intake to demarcate the poverty line in India, ठीक है ना, demarcate the poverty line in India, that is right, क्या होगा भाई, फटाफट बताइए यार। रेपो रेट और रिवर्स रेपो में कंफ्यूजन अभी भी है क्या आप लोगों को भाई? मतलब यार ये कितनी बार, ये कितनी बार कंफ्यूजन होगा। ऑलराइट, इस प्रश्न का उत्तर दीजिए, ठीक है ना, फिर अपन बताते हैं आपको कि रेपो और रिवर्स रेपो क्या रहता है। ओके ना, बताइए सर, इसका क्या होगा सही आंसर? फटाफट से आंसर बताइए। गरीबी रेखा का सीमांकन करने के लिए न्यूनतम कैलोरी की मात्रा कितनी है? और इसका सही जवाब आप लोगों को सभी को पता होगा, ऑप्शन नंबर ए है। इसमें तो कोई इंसान गलत कर ही नहीं सकता। 2400 किलो कैलोरीज जो है ये ग्रामीण क्षेत्र में और शहरी क्षेत्र में 2100 किलो कैलोरीज। अब बात करते हैं ये पिछले वाले क्वेश्चन की, थोड़ा सा इसमें रेपो और रिवर्स रेपो में काफी कंफ्यूजन था बच्चों में। Guys, repurchases the securities deposited with the RBI, ठीक है ना, रिपर्चेजेस द सिक्योरिटी डिपॉजिट मतलब कि ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर है ना, यहाँ पर बैंक ने क्या किया है, आरबीआई के पास है ना, आरबीआई के पास सिक्योरिटीज जो है वो डिपॉजिटेड थी, ठीक है ना। तो गाइज यहाँ पर सिक्योरिटीज किसकी है, सिक्योरिटीज जो है वो बैंक की है, ठीक है ना। तो यहाँ पर जिस भी रेट पर, जिस भी रेट पर ये रीपर्चेज यानी कि बोरोइंग करेगा कॉमर्शियल बैंक, उस रेट को रेपो रेट कहते हैं। ये दरअसल में सिर्फ भाषा के तौर पे घुमा दिया था थोड़ा सा, बाकी और कुछ नहीं था। ये सिर्फ इतना कह रहा है कि हमारे पास पैसे थे, हमने जमा कर दिए, मतलब छोड़ दिए थे, उसको वापस कर दिया था। अब हम क्या कर रहे हैं, सिक्योरिटीज परचेज कर रहे हैं, मतलब कि we are, we are actually depositing our money. अब उस पर जो अपने को रेट मिलेगा that will be the repo rate, ठीक है ना, that will be the repo rate, okay, इस तरीके। Next question, which of the following methods is used to measure the gross domestic product for determining the national income? Right, gross domestic product या जीडीपी जो है डिटरमाइनिंग नेशनल इनकम या नेशनल इनकम को डिटरमाइन करने के लिए यूज की जाती है, कौन से मेथड यूज करते हैं बताइए। राष्ट्रीय आय के निर्धारण हेतु सकल घरेलू उत्पाद को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि का प्रयोग किया जाता है? बताइए सर, फटाफट से सभी लोग आंसर करिए जल्दी से जल्दी। काफी लोग आंसर कर चुके हैं, A D A D D D D, बहुत बढ़िया, डी इसका आंसर भी होगा। देखो यार, product method, income method, expenditure method, है ना, मेथड ही मेथड है भाई जीडीपी को कैलकुलेट करने के लिए, ठीक है ना, जीडीपी को कैलकुलेट करने के लिए, ऑलराइट। और जब जीडीपी कैलकुलेट होती है so the then we have got the national income, right, to calculate from the GDP, ठीक है, ऑलराइट। तो I think ये सब बेसिक चीजें हैं, आप लोगों ने अभी पढ़ी भी होंगी इकोनॉमिक्स में, और सिंपल सा क्वेश्चन, आसान सा question, right. Which of the following measures RBI does not use to control inflation? ये क्वेश्चन शायद पहले भी हो चुका है क्या? I think so, मुझे ऐसा लगता है कि शायद हो चुका है, but maybe. Good evening Trisha Yadav ji, very good evening. बताइए, आरबीआई जो है मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए कौन से उपाय का प्रयोग नहीं करता है?
सीआरआर को बढ़ाना या बैंक रेट को बढ़ाना या फिर हाँ, आपको गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को परचेज करना, स्टेचुरी लिक्विडिटी या एसएलआर को चेंज करना, क्या चीज एग्जैक्टली होगा इसमें से, ठीक है ना। तो गाइज इसमें आई थिंक आपको पता होगा इसका आंसर क्या होगा, option number C, government securities को परचेज करना। इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए मार्केट में जो सप्लाईज होती हैं, है ना, उसके ऊपर काम किया जाता है। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को परचेज करने से इन्फ्लेशन कंट्रोल होने का कोई सेंस नहीं बनता है। पर कैश रिजर्व रेशियो या एसएलआर या बैंक रेट या बैंक रेट्स में जैसे रेपो और रिवर्स रेपो दोनों में से कोई भी चेंज अगर करते हैं तो ध्यान रखिएगा कि मार्केट में लिक्विडिटी की अवेलेबिलिटी के ऊपर असर पड़ता है, यानी कैश अवेलेबिलिटी पर असर पड़ता है, तो उससे क्या होता है, उससे कंट्रोल होती है inflation. Next question, current account in the balance of payment does not include which of the following? भुगतान शेष में चालू खाते में कौन सी चीज शामिल नहीं होती sir? Export, import, foreign aid या नन ऑफ the above या मोर देन? बताइए फटाफट से। Current account in the balance of payment does not include what? बताइए। Raising the bank rate why actual में क्या होता है उससे अनु जी कि जब बैंक जो है, है ना, अगर बैंकों को आरबीआई से थोड़ा ज्यादा ब्याज मिलने लगेगा ना, तो बैंक अपना पैसा में बांचने, बांटने के बजाय आरबीआई के पास जमा करने लगेंगे, जिससे बाजार में जो करेंसी सर्कुलेट हो रही है वो कम हो जाएगी और जनता की खर्च करने की कैपेसिटी जो है, राइट, जनता की खर्च करने की कैपेसिटी जो है वो क्या करेगी, वो डिपेंड करेगी, ठीक है ना, उस पर। तो वही क्वेश्चन था कि बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है उसमें क्या-क्या चीजें शामिल नहीं होती हैं, ठीक है ना। तो इसमें आपको बताना है, राइट, इसमें आपको बताना है कि सही आंसर क्या होगा गाइस। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त में से, है ना, एक से ज्यादा चीजें या उपरोक्त में से कोई भी नहीं, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा कि जो करंट अकाउंट होता है in the balance of payment, right ना, current account in the balance of payment, तो गाइस इसमें कई सारी चीजें शामिल होती हैं, उसमें एक्सपोर्ट भी शामिल होते हैं, इसमें इंपोर्ट भी शामिल होते हैं, ठीक है ना, और इसके अलावा इसमें ट्रेड इन सर्विसेज और ट्रांसफर पेमेंट्स, ये सब कुछ जो है वो शामिल होता है इसमें, ठीक है ना, सब कुछ इसमें शामिल होता है। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर एक्सपोर्ट इंपोर्ट दोनों दिख रहे हैं, तो answer D. The image of the concave mirror, right, concave mirror is real, reversed and the same size as the object's image. Object's location should be, ये तो यार एकदम बच्चों वाला क्वेश्चन है, ठीक है ना।
नहीं, एबीसीडी सब, सब नहीं सही है, ए और बी सही है, राइट। एक्सपोर्ट, इंपोर्ट और आपका जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट होता है वो सब है ना काउंट करते हैं। बताइए सर, कॉन्केव मिरर जो है अगर जो है रियल, रिवर्स्ड और सेम साइज की इमेज बनाता है तो ऑब्जेक्ट की लोकेशन कहां होनी चाहिए? Please answer. तो इसका आंसर मेरे ख्याल से सभी को पता होगा, ठीक है ना। साइंस का सिंपल सा क्वेश्चन है मिरर वाले चैप्टर से, और आप लोगों ने अगर पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि एक ऐसी लोकेशन है, है ना, एक ऐसी लोकेशन है जैसे जैसे जिसको हम कहते हैं कि सेंटर ऑफ कर्वेचर पर, यानी कि पोजीशन नंबर जो सी होती है सेंटर ऑफ कर्वेचर पर, वहां पर अगर इमेज, वहां पर अगर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो इमेज भी वहीं बनेगा और उतने ही साइज का बनेगा, इन्वर्टेड और रियल बनेगा, ठीक है ना। तो ये जो फोर्थ वाली कंडीशन है, this is the question which is asked, fourth वाली कंडीशन, ठीक है ना। और <clears throat> यहां पर अगर बात करें तो गाइस कुछ इस प्रकार से आपको जो इमेज दिख रही है इस प्रकार से दिखेगी कि सेंटर ऑफ कर्वेचर जो है यहां पर ऑब्जेक्ट भी रखा हुआ है और इसी पर इमेज भी बन रही है, ठीक है ना। That is how it will work. Okay, good evening Suman Mehta ji, very good evening. Now तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। The device used to measure the distance between the two opposite sides of an object is called. एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है ना, मान लिया कि ऐसा ऑब्जेक्ट है, इसके, है ना, या कोई भी किस्म का ऑब्जेक्ट है, इसके ऑपोजिट साइड्स का, है ना, जो मेजरमेंट लेना है तो कैसे, राइट, कैसे मेजरमेंट लिया जाएगा, कौन सी डिवाइस की मदद से, बोलोमीटर, कैलिपर्स, कैलोरीमीटर या फ्लक्स मीटर। क्या होगा इसका सही जवाब, बताइए फटाफट, बताइए सर। तो इसका सही आंसर मेरे ख्याल से बहुत इजी तरीके से आप दे सकते हैं। ओके, क्या होगा इसका answer guys? Option number right, इसमें इसमें कई लोग फ्लक्स मीटर बता रहे हैं, लेकिन इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यार, कैलिपर्स। आसान सा क्वेश्चन है ये। देखो भाई, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन हो गया तो bolometer, calorimeter, heat, flux meter, आपका पोटेंशियल चार्ज। अगर बात करें यहां पर कैलिपर्स, तो ये सिर्फ इकलौता है जो डिस्टेंस, राइट, डिस्टेंस नापता है। सभी ने वर्नियर कैलिपर्स देखे होंगे और बॉल बियरिंग का साइज भी जो है वो नापा होगा कभी न कभी स्कूल टाइम पीरियड में। ये सिंपल कैलिपर्स हैं, सिंपल कैलिपर्स हैं ये, ठीक है ना।
और इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो वर्नियर कैलिपर्स आपने ये वाला जरूर देखा होगा, अपने अपने स्कूल के कॉलेज के लैब में आपने देखा होगा इसको, है कि नहीं, है ना। तो ये होता है आपका आंसर कैलिपर। बोलोमीटर, बोल, बोलोमीटर होता है सर वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की इंटेंसिटी नापता है, ठीक है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की इंटेंसिटी नापता है। Which amongst the following is are not a property of the light? Light की प्रॉपर्टी इनमें से कौन सी नहीं है, कौन सी नहीं है? Light is in form of the electromagnetic wave. Visible light has the wavelength measuring between the 400 700 nanometers. Sun is the primary source of light. None of the above, more than one of the above. बताइए। ऑलराइट, सही जवाब क्या होगा फटाफट से, इसका सही जवाब क्या होगा जल्दी जल्दी बताइए भाई। 10 तक का, 10 सेकंड का समय, उसके बाद आंसर करेंगे फटाफट से। छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, है ना। राजा बाबूजी परेशान हो गए हैं आज, थोड़ा सा लेट आंसर मिल रहा है, that's okay, don't worry. Right answer इसका क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि भाई देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है, कोई डाउट नहीं है। 400 टू 700 नैनोमीटर्स की रेंज होती है वेवलेंथ की, बिल्कुल सही है। तीनों बातें सही हैं, तो मतलब इसमें से ध्यान रखिएगा कि उपरोक्त में से कोई नहीं इज द आंसर, ठीक है ना। कौन सा गुण नहीं है, डी इज द आंसर, ठीक है ना। तो गाइस इसका आप देख सकते हैं, ये इमेज आपको दिख जाएगी साफ साफ। यहां पर विजिबल लाइट जो कि यूवी रेज और इंफ्रारेड के बीच में पड़ती है, उसकी रेंज क्या है, है ना, उसकी रेंज क्या है यहां पर four into ten power right, four into ten power minus seven. अगर इसको अपन माइनस नाइन कर दें तो four hundred into ten to power minus nine, seven hundred into ten to power minus nine, और minus nine is equal to nanometre, nanometre, ठीक है ना। इसलिए ऑल आर राइट, लेकिन आस्क, इट इज आस्किंग कौन सा गलत है, तो डी नन ऑफ the above, ठीक है ना। Depending on mode of the formation of the polymers can be classified as, right, polymers के निर्माण या संरचना के आधार पर, संरचना के आधार पर वर्गीकृत किया जा सकता है कैसे? Condensation polymers, addition polymers, addition condensation, copolymers, बताइए। राइट, केमिस्ट्री का ऑर्गेनिक का छोटा सा एक क्वेश्चन है, ठीक है ना। पॉलीमर्स को स्ट्रक्चरिंग के आधार पर, फॉर्मेशन मोड के आधार पर कितने आधार में बांट सकते हैं, कितने टाइप्स में? तो इसका आंसर आप सभी लोग जानते हैं, बहुत ही हल्का सा क्वेश्चन है ये, राइट। इसमें कोई डिटेल विटेल नहीं बतानी है, सिर्फ आपको पता होना चाहिए कि आंसर ऑप्शन नंबर सी है, एडिशन एंड कंडेंसेशन पॉलीमर्स, ठीक है ना, एडिशन एंड कंडेंसेशन पॉलीमर्स। अब ध्यान रखिएगा कि एडिशन पॉलीमर्स मतलब क्या होता है कि भाई मोनोमर्स एक होते हैं, रिपीट करते जाते हैं, ठीक है ना, रिपीट करते जाते हैं, और एम्पेरिकल फॉर्मूला भी वही होता है जो मोनोमर का होता है। जैसे भाई देखो C F two, C F two जो है, है ना, C F two, C F two को आप रिपीट कर दीजिए, टेफ्लॉन बन जाएगा, है ना, टेफ्लॉन बन जाएगा, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर दो अलग-अलग मोनोमर्स होते हैं जिसको, है ना, क्या किया जाता है, जिसको अगर पॉलीमराइज करते हैं तो उसमें से एक वाटर या एक एच सी एल मॉलिक्यूल गायब हो जाएगा, that will lead to the formula of nylon 6, है ना, या बेकेलाइट है, नायलॉन 6 6 या बेकेलाइट, ठीक है। Which amongst the following statement is are correct with reference to the solutions, ठीक है ना, विलयन के संदर्भ में, विलयन के बारे में, ओके, कौन सा, अ, जो है स्टेटमेंट, अ, सही है, कौन सा स्टेटमेंट सही है बताइए। विलयन के बारे में क्या बात सही है? Chemical properties change in a solution, solution is a type of homogeneous mixture, in a solution substances are dissolved completely and cannot be filtered out. बताइए सर क्या होगा इसका जवाब? इसका जवाब भी आप लोगों के लिए दिख रहा होगा सामने। स्टेटमेंट पढ़ने से आपको कुछ क्लैरिटी जरूर मिली होगी। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं, है ना, उपर्युक्त में से कोई नहीं। भाई रासायनिक विशेषताएँ, अगर आप सोचो जरा कि क्या शुगर को पानी में घोल देने से, चीनी को पानी में घोल देने से क्या चीनी की केमिकल प्रॉपर्टी बदल जाएगी क्या? गाइस केमिकल प्रॉपर्टीज क्या सॉल्यूशन से बदल जाती है क्या? ध्यान रखिए केमिकल प्रॉपर्टीज वगैरह जो हैं वो रहती हैं एज इट इज। वो बदलेंगी कब? वो बदलेंगी जब कंपाउंड बनेगा, कंपाउंड बनेगा। विलयन भाई सॉल्यूशन क्या सिर्फ होमोजीनियस ही होता है क्या? सिर्फ होमोजीनियस ही होता है क्या? ध्यान रखिएगा यहाँ पर होमोजीनियस होते हैं, सैचुरेटेड होते हैं, ठीक है ना, और सॉल्यूशन जो है वो substance dissolve completely and they can not be filtered out, chance ही नहीं है भाई, सब गलत है, सब गलत है, राइट, डी इज द आंसर। ध्यान रखिएगा इसमें, ओके ना। तो अलग-अलग प्रकार के सॉल्यूशंस हो सकते हैं, true solutions, colloidal solutions, suspensions, right ना, ये सब अलग-अलग प्रकार के सॉल्यूशंस हो सकते हैं। और जिसमें अगर बात की जाए तो आपको दिखेगा कि भाई यहाँ पर सेपरेट भी हो सकते हैं और इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज भी जस्ट की तस रहती हैं और साथ ही साथ इनकी होमोजेनिटी भी वेरिएबल होती है। Next, which of the following enzymes is used to convert the starch into glucose in human saliva? कुछ लोगों को तो आज ही पढ़ाया था ये वाला टॉपिक, बताइए sir. Starch, right, sorry, starch को ग्लूकोज में बदलने के लिए ग्लूकोज में बदलने के लिए कौन सा एंजाइम जो है वो ह्यूमन सलाइवा यानी मानव की लार में होता है? एग्जाम का प्रेशर है, बिल्कुल सही बात है भाई, एग्जाम का प्रेशर है। और इनफैक्ट इसीलिए मैं कहता हूं कि ये जो पचास, पचपन, साठ लोग जो आते हैं, तीस, चालीस लोग आते हैं, इसके बजाय कम से कम सौ, डेढ़ सौ, दो सौ और भी ज्यादा हजारों लोगों को होना चाहिए, क्योंकि जब तक आप रियल लाइफ सिचुएशन में क्वेश्चन सॉल्व नहीं करते तब तक it is very difficult to understand the level of anxiety and pressure in the exam. Right answer क्या होगा? टाइलिन होगा भैया, ptyalin is the right answer. Okay, तो ध्यान रखिएगा यहां पर कि इस पे पेप्सिन, एप्सिन, ट्रिप्सिन जो तीनों दे रखे हैं ना, ये तीनों प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम्स होते हैं। क्या होते हैं? प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम्स होते हैं, ठीक है ना। और उस इतना ही नहीं, इतना ही नहीं, यहां पर अगर आप देखेंगे तो पेप्सिन जो है, है ना, ये आपको कहां पर मिलता है? पेप्सिन आपको मिलेगा कहां पर? पेप्सिनोजन के फॉर्म में स्टमक में मिलता है, ठीक है ना। एप्सिन, ट्रिप्सिन वगैरह जो है ये एक्टिवेट कहां पर होते हैं भाई? ये आकर के आंतों में एक्टिवेट होते हैं, राइट। वहीं टाइलिन की बात करें तो याद रखिएगा सलाइवरी अमाइलेज, सलाइवरी अमाइलेज जिसको बोलते हैं वो टाइलिन भी है ना, सलाइवरी अमाइलेज या ptyalin that is in the in the saliva, ठीक है ना। सलाइवा में वैसे सलाइवरी लाइपेज भी होता है लेकिन वो बहुत ही कम होता है। Which of the following shows the maximum increase in the weight from the birth to adulthood in the humans? Birth से लेकर के, राइट, बर्थ से लेकर के और एडल्ट होने तक इंसानों में शरीर के किस कंपोनेंट के वजन में सबसे ज्यादा, है ना, सबसे ज्यादा वृद्धि संपन्न होती है? वजन में सबसे ज्यादा है ना वृद्धि, बताइए। मस्तिष्क, वसा, कंकाल, मांसपेशियां। सबसे ज्यादा अगर वजन कोई इसमें से बनाता है तो कौन सा होगा? मेरे ख्याल से आप सभी जानते होंगे कि इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। गाइस, इसका सही जवाब होना चाहिए option number, right, option number D, मांसपेशियां, मसल मास, है ना। मसल मास जो है that is the maximum. जब बच्चा बर्थ उस बच्चे का होता है तब उसके मसल्स और उसके बोन्स दोनों ही काफी कमजोर और बड़े हल्के किस्म के रहते हैं, फैट ही फैट रहता है, इसलिए बच्चा दिखता तंदुरुस्त है लेकिन हल्का सा होता है, है ना, हल्का सा होता है। धीरे धीरे जब बच्चा बड़ा होने लगता है तो जाहिर सी बात है कि मसल्स स्ट्रॉन्गर होने लगेंगी, बोन डेंसिटी बढ़ने लगेगी, लेकिन, लेकिन एक लिमिट के बाद ऐसा आता है कि एक हेल्दी, हेल्दी पर्सन में आपके बॉडी का 40 है ना या 45 से 55% तक का जो मास होगा वो सिर्फ मसल मास होना चाहिए। बचे हुए में, बचे हुए में कितना, 50% के आसपास अगर बचा हुआ है मान लीजिए, उसमें आपका बोन्स भी आ जाता है, उसमें आपका फैट भी आ जाता है, ठीक है ना। तो आप खुद सोच लीजिए कि परसेंटेज के हिसाब से क्या है, ठीक है ना। Now how much is the budget of Bihar state 2022-23 as compare to the last year's budget? बताइए यार कितना है। ये देखो यार फैक्चुअल क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको पता होगा या तो नहीं पता होगा। बिहार राज्य का बजट पिछले साल के बजट की तुलना में 2022-23 में कितना है, बताइए। राइट आंसर, ठीक है, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 19,388.49 करोड़, ठीक है ना, ये इसका बजट है, ठीक है ना। तो गाइज ये तो वैल्यू है, अगर आपने इसको अगर याद कर लेना है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है ना, अगर याद कर लें तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं याद कर सके तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा नहीं याद कर सके तो कोई दिक्कत क्यों नहीं है, क्योंकि ये क्वेश्चन आए तो आए, अगर नहीं आए तो that's okay, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो इस क्वेश्चन के चक्कर में आप पूरा रटने मत बैठ जाइएगा, ठीक है ना, पूरा रटने मत बैठ जाइएगा कि आपको पूरा रट लेना है एक एक नंबर, ठीक है ना। बजट और इकोनॉमिक सर्वे 2022 का 2021 का, अ, सर जी बजट जो है, है ना 2022 का और इकोनॉमिक सर्वे 2021 का, ठीक है ना, ऐसे करना है आपको, ठीक है, ऐसे करना है। Who has been appointed as the new chairman of the Securities and Exchange Board of India? SEBI के नए चेयरमैन के तौर पर कौन, कौन अपॉइंट हुए हैं, ठीक है, बताइए सर। सेबी के नए चेयरमैन के तौर पर कौन अपॉइंट किए गए हैं? जल्दी जल्दी आंसर करें फटाफट से। आसान क्वेश्चन, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन, आंसर क्या होगा? Option number C, right, Madhabi Puri Buch, right, Madhabi Puri Buch जो है इनको अपॉइंट किया गया है कैसे? सेबी के चेयरमैन के तौर पर, ठीक है ना। तो that is for you. अगर बात करें कि ये माधवी पुरी बुच वैसे हैं कौन, तो ध्यान रखिएगा, है ना, ये जो है अभी हाल ही में 1 मार्च 2022 को इन मैडम को सेबी का नया चेयरमैन बनाया गया है। किसकी जगह पर बनाया गया है? अजय त्यागी की जगह पर बनाया गया है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ये सवाल भी एग्जाम में पूछ सकते हैं कि आउटगोइंग चेयरपर्सन कौन थे? अजय त्यागी, ठीक है ना, अजय त्यागी, ठीक है ना, अजय त्यागी। ओके ना, Bhasha certificate selfie campaign has recently been launched by which ministry? भाषा प्रमाण पत्र है ना, भाषा प्रमाण पत्र सेल्फी अभियान हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है? आसान क्वेश्चन, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए। तो गाइस <clears throat> इसका सही जवाब क्या होगा भाई, है ना? इसका सही जवाब I think आप सबको पता होगा कि भाषा है तो किससे रिलेटेड होगा, ये रिलेटेड होगा शिक्षा मंत्रालय, क्योंकि याद रखें, है ना, याद रखें कि इस पर्टिकुलर प्रोग्राम के लिए, है ना, इस पर्टिकुलर प्रोग्राम के लिए शिक्षा मंत्रालय ने क्या किया था भाई, फरवरी में भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी कैंपेन लॉन्च किया था, जिसमें कि अलग-अलग भाषाएँ, है ना, सीखने के लिए, प्रमोट करने के लिए आ, सेल्फी ड्रॉ जो है खींच करके और सर्टिफिकेट के साथ और उसको पोस्ट करने की बात सोशल मीडिया वगैरह पर वो करी गई थी, ठीक है ना। तो ये चीज आप लोगों को ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। भाषा संगम मोबाइल ऐप एक जो है, है ना, उसको प्रमोट करने के लिए इसका कैंपेन लॉन्च किया गया था, ठीक है ना, Bhasha Sangam mobile app. Now which of the following cities organized the 42nd Senior National Cycle Polo Championship from February 17 to the 20th, 2022? Right? निम्नलिखित में से किस शहर ने 17 से 20 फरवरी 2022 तक बयालीसवीं senior national cycle polo championship का आयोजन किया? बताइए। आसान क्वेश्चन नहीं होगा ये बहुत ज्यादा, क्योंकि ये आपको याद करना पड़ा होगा और अगर आपने करंट अफेयर्स नहीं अटेंड किया है तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। पर let us सी कौन करता है ये, ठीक है ना, बताइए गाइज इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी मैसूर होगा। क्या होगा? मैसूर। फैक्चुअल चीज है, अगर पता होगा तो आप कर पाएंगे, नहीं पता होगा तो बस आप जान लीजिए, that will be enough, that will be enough, ठीक है ना। Union Minister has jointly launched Gobardhan portal to promote the Gobardhan scheme and track real time progress in February. This scheme was launched in which year? बताइए, बताइए सर, गोवर्धन स्कीम जो है वो कब लॉन्च की गई थी? राइट, ओके, बताइए सर, गोवर्धन स्कीम <clears throat> की लॉन्चिंग कब की गई थी और किस मिनिस्ट्री के द्वारा की गई थी? ये सब भी, ये सब चीजें आपको पता होनी चाहिए, है ना। ना ऑलराइट, <clears throat> इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा, 2018। 2018 में लॉन्च की गई थी गोवर्धन योजना, ठीक है ना। तो गाइस ध्यान रखिएगा कि आमतौर पर बायो वेस्ट जितने भी होते हैं गांव देहात में, ठीक है ना, तो गांव देहात में तो उनके यूज के लिए, सुटेबल यूज के लिए जो है गोवर्धन योजना को लॉन्च किया गया था 2018 में, ठीक है ना। और इसको लॉन्च करने वाले कौन-कौन से मिनिस्टर्स हुआ करते थे, तो ध्यान रखिएगा इसमें, है ना, इसमें लॉन्च करने में ministry of the renewable energy, okay, ministry of renewable energy, इसके अलावा ministry of the animal husbandry, जो आपका है ना एग्रीकल्चरल मिनिस्ट्री का हिस्सा है, ये सब लोग मिलकर के लॉन्च किए गए थे इनके द्वारा। और भी थे इसमें पेट्रोलियम में और पेट्रोलियम, पेट्रोकेमिकल्स, एनर्जी वगैरह, ये सब कई सारे मंत्रालयों ने मिलकर के लॉन्च किया था, ठीक है। Which among the following country has added Pakistan to its list of undesirable 21 high risk countries over money laundering and terror financing charges? बताइए किस देश ने काले धन को वैध बनाने और आतंक के वित्त पोषण के आरोपों में पाकिस्तान को अवांछनीय 21 उच्च जोखिम वाले देशों की सूची में शामिल किया? बताइए तो दोस्तों, राइट आंसर क्या होगा इसका? राइट आंसर इसका होगा option number D, United Kingdom. Alright, United Kingdom. तो ये भी एक फैक्ट है सिंपल सा। ऑलराइट, तो अगर आपको इसका आंसर मालूम है तो दैट्स वेरी गुड, अगर नहीं मालूम है तो I think आपको जान लेना चाहिए। वैसे अभी आप लोगों ने एक चीज और भी सुनी होगी एफएटीएफ के बारे में, ठीक है ना, तो उसके बारे में भी पढ़ लीजिएगा, एग्जाम के लिए बहुत जरूरी रहता है ये सब चीजें, खासकर किसके ऊपर प्रतिबंध लगाया गया, क्या होता है। जैसे अभी हम लोगों ने क्वेश्चन किया था ना स्विफ्ट के बारे में, स्विफ्ट के बारे में जरूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है ना, एग्जाम में उससे जुड़े हुए क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। Who has been honoured with the Ramanujan prize for young mathematician? Guys ये तो बहुत ज्यादा ही न्यूज में चलने वाला टॉपिक था, आंसर करिए, बताइए। युवा गणितज्ञों के लिए रामानुजन पुरस्कार किससे किसे सम्मानित किया गया था, है ना। एक मैडम जो है अभी है ना, काफी दुबली पतली सी, चश्मा वगैरह लगाती हैं, उनको है ना, उनको जो है इस सम्मान से सम्मानित किया गया था। नाम बताइए फटाफट, नाम होगा नीना गुप्ता, राइट, नीना गुप्ता, ठीक है ना। ऑल राइट, तो राइट आंसर क्या होगा? Option number B, Neena Gupta. Now देखिए next question 41, why does the government of India promote the use of neem coated urea in agriculture? यानी नीम कोटेड यूरिया का भारत सरकार के जो है ना, भारत सरकार जो है वो प्रमोशन क्यों करती है? Release of the neem oil in soil increases the nitrogen fixation by the soil micro organisms, मतलब कि अगर मिट्टी में नीम ऑयल रिलीज होगा तो उससे क्या होगा, नाइट्रोजन फिक्सेशन का रेट बढ़ जाएगा।
Neem coating slows down the rate of distribution of urea in the soil, मिट्टी में यूरिया को घुलने की दर को कम कर देता है। Nitrous oxide which is green house gas is not at all released into the atmosphere by crop fields, यानी कि फसलों के द्वारा नाइट्रस ऑक्साइड को रिलीज करने की जरूरत नहीं पड़ती या नहीं किया जाता, ठीक है। It is a combination of the weedicide and fertiliser for particular crop. बताइए इसका क्या आंसर होगा, बताइए बताइए फटाफट बताइए क्या होगा इसका आंसर। नीम लेपित यूरिया के प्रयोग को बढ़ावा क्यों दिया जा रहा है? मेरे ख्याल से सभी लोगों को आंसर इसका कोशिश करके देना चाहिए। बहुत इजी क्वेश्चन तो नहीं बोला जाएगा, but still let us see क्या आंसर होगा इसका। गाइस नीम, देखो नीम की प्रॉपर्टी क्या है सबको मालूम है। नीम क्या होता है? नीम जो है एक तरीके का वीडिसाइड होता है ना भाई, खरपतवार, छोटे मोटे कीड़े मकोड़े मार डालता है सबको, तो इसलिए खरपतवार नाशक और उर्वरक दोनों का मिक्सचर हो जाता है। हमें केमिकल वीडिसाइड्स यूज करने की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। रिमझिम मैडम, कुल मिलाकर के 50 question. Next question, which of the following group of animals belong to the category of endangered species? संकटग्रस्त प्रजातियों के श्रेणी के अंतर्गत आता है, बताइए। चार ऑप्शंस हैं, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा फटाफट। Great Indian bustard, musk deer, red panda, Asiatic wild ass, Kashmir stag, chital, blue bull, great Indian bustard, snow leopard, swamp deer, rhesus monkey, Sarus, lion tail macaque, blue bull, Hanuman langur, चीतल। बताइए, मेरे ख्याल से बफरिंग वगैरह का इश्यू तो नहीं आना चाहिए नूपुर, है ना? तो गाइस इसका सही आंसर क्या होगा? Option number A, great Indian bustard, कस्तूरी मृग, लाल पांडा और एशियाई जंगली गधा, ठीक है, एशियाई जंगली गधा। A is the right answer, ठीक है ना, A is the right answer. याद रखेंगे कि जो, अ, हिम तेंदुआ है ना, this is not in that endangered, uh, list, Hanuman langur भी नहीं है उसमें, ठीक है ना। और इसी के साथ साथ जब आप देखते हैं, है ना, आपके ग्रेट इंडियन बस्टर्ड वगैरह, तो they are in the right, they are in the, uh, critically endangered species में, ठीक है ना। That's why A is the answer, ठीक है ना। नाउ 43 का, which among these is not true about the methane? Methane के बारे में कौन सा सच नहीं है, है ना, सत्य नहीं है, ठीक है ना।
इसमें आप देखेंगे कि methane is emitted from range of anthropogenic sources like land, culture, fossil fuels. यानी मीथेन जो है बहुत सारी मानवीय गतिविधियों के चलते उत, जो है उत्सर्जित होती है, जैसे कि भूमि का भराव, जैसे कि आपका कृषि या जैव है ना ईंधन को जलाना, इसके साथ साथ दलदली भूमि से भी रिलीज होती है। Methane has longer life time than atmosphere, मतलब एटमॉस्फेयर में मीथेन का जीवन काल काफी लंबा होता है। Second most important green house gas that humans are contributing, ठीक है ना। और since pre industrial, right, pre industrial times increases in the atmospheric methane have contributed to a quarter of the climate warming effect from greenhouse gases. Pre industrial times से लेकर के मीथेन ने क्या किया है, वायुमंडलीय मीथेन में वृद्धि हुई है, जिसके चलते ग्रीन हाउस गैसेस के प्रभाव में एक चौथाई योगदान दिया गया है, ठीक है ना। बताइए इसका आंसर क्या होगा। समायरा जी, अरे बिल्कुल समायरा जी है ना, बिल्कुल जल्दी कर रहे हैं, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है ना। वैसे ऐसा कहा गया है कि जल्दी का काम शैतान का काम होता है, बट क्योंकि time limit is there, so that is why we are doing the best to do it quickly. Next right answer क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है ना। सही नहीं है, मीथेन वायुमंडल में दीर्घावधि तक बनी रहती है, ये सही नहीं है, ठीक है ना, ये सही नहीं, ठीक है ना। इसका लाइफ स्पैन जो है वो कंपैरेटिवली कम होता है, ठीक है ना, डिसोसिएट हो जाता है ना। Which of the following can lead to the reduction of the soil organic carbon? Soil में ऑर्गेनिक कार्बन की कमी से, ना ना, सॉरी, ऑर्गेनिक कार्बन की कमी किसकी वजह से हो सकती है, किसके कारण हो सकती है, ठीक है ना, बताइए। ज्वालामुखी, frequent cropping, earthquake, none of the above और more than one of the above. Reduction in the soil organic carbon. देखिए CO2 से कम है लाइफ स्पैन, वो तो ठीक है, यही तो है ना भाई, यही तो है इसमें देखो क्या होता है, इसमें क्वेश्चन को अगर आप देखेंगे ध्यान से तो क्या होगा भाई, दीर्घावधि तक बनी रहती है। आप खुद ही कह रहे हो कि CO2 से कम होती है लाइफ स्पैन, तो दीर्घावधि तक कहां बनी रहती है, है ना। तो यही तो बताना है कि सही नहीं है कौन सा, ठीक है ना। राइट आंसर इसका क्या होगा, फोर्टी फोर्थ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना, राइट ऑप्शन नंबर डी। देखिए reduction of the soil organic carbon, ठीक है ना गाइस, ऑर्गेनिक कार्बन की कमी की वजह जो है, कमी की वजह जो है इनमें से, है ना, इनमें से कोई भी नहीं या इनमें से एक से अधिक जो है that is possible, ठीक है ना। जैसे कि अगर बात करें बार बार फसल रोपण से ऑर्गेनिक कार्बन की कमी नहीं होने वाली है, ठीक है ना, ऑर्गेनिक कार्बन की कमी नहीं होने वाली है।
ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा अगर देखें ज्वालामुखी से भूकंप से तो ऑर्गेनिक कार्बन की कमी नहीं होने वाली है, ठीक है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी होगा। ना, which of the following is not correct in reference to the Wildlife Protection Act 1972? Wildlife Protection Act के बारे में रेफरेंस में कौन सा सही नहीं है? सही नहीं है। अनुसूची एक, जानवरों की सूची के लिए पूर्ण सुरक्षा प्रदान की गई है। अनुसूची तीन, सुरक्षा लेकिन कम दंड के साथ। अनुसूची छह, फ्लोर के संरक्षण से संबंधित प्रावधान। और यह अधिनियम पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री के तहत वन्य जीव के राष्ट्रीय बोर्ड की स्थापना के लिए जिम्मेदार है। ये मंत्रालय, ठीक है, और राइट ना, बताइए सर इसका आंसर बताइए फटाफट से, क्या होगा, कौन सा विकल्प सही नहीं है? Right, wild life conservation act जो है उसके अंतर्गत कौन सा नियम शामिल नहीं है, बताइए। ऑलराइट एवरीवन, तो जल्दी जल्दी इसका आंसर कर दीजिए फटाफट से, क्या होगा इसका सही जवाब? दोस्तों इसका सही जवाब जो है, राइट, इसका सही जवाब जो है ऑप्शन नंबर डी होगा, ठीक है ना, कि यह सही नहीं है कि यह अधिनियम पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत वन्य जीव के राष्ट्रीय बोर्ड की स्थापना के लिए जिम्मेदार है, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा गाइस कि यहां पर वन्य जीव के लिए राष्ट्रीय बोर्ड या फिर कहें कि national board for the right, national board for the wild life, ठीक है ना, तो इसकी बात करते हैं तो ये जो है आपके पर्यावरण मंत्रालय के लिए है ना, ध्यान रखिएगा, this is not under the, not under the ministry of the कह सकते हैं फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ, ठीक है ना, ठीक है ना, तो ये स्टेचुटरी बॉडी है, this is the statutory body, ठीक है ना। ऑलराइट, <clears throat> तो इसका काम क्या करना होता है भाई, ये क्या करते हैं, ये दरअसल में सिर्फ एडवाइजरी रोल प्ले करते हैं, इसलिए वन्यजीव संरक्षण के अधिनियम के अंतर्गत इस मंत्रालय के अंतर्गत ये बोर्ड स्थापित नहीं किया गया है, बल्कि एक अलग से कानून बना करके इसको स्थापित किया गया है स्टेचुटरी बॉडी के तौर पर। बिहार के फोक सॉन्ग सुमंगली का संबंध किससे है? Birth of the child, wedding, season of sowing paddy, raining. बताइए सर, बिहार के जो भी स्टूडेंट्स हैं फटाफट से बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। सुमंगली किससे रिलेटेड है गाइज? इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी शादी, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर बी शादी। सुमंगली जो है वेडिंग सॉन्ग रहता है, ठीक है ना, सुमंगली जो है वो वेडिंग सॉन्ग रहता है, that is sung in the right, sung in the mostly marriages in the Bihar, okay. अच्छा, बिहार में भी अगर देखें राइट। बिहार में भी अगर देखें अपन तो इसमें है ना ज्यादातर जो इलाके हैं, राइट, ज्यादातर जो इलाके हैं आ, कह सकते हैं कि राइट बिहार के जो क्लासिकल सॉन्ग्स का है ना इलाका होता है, मोस्टली मिथिलांचल के इलाके में या फिर नॉर्दर्न बिहार के अन्य इलाकों में, राइट, ये जो है आंसर आपका होगा कि शादी है ना, राइट, यहां पर गाते हैं इसमें। अच्छा, अभी एक और पिछली बार क्वेश्चन पूछा गया था जो कि मेरे ख्याल से चकवा है ना, ऐसा कुछ रिलेटेड था, ठीक है ना। तो ये चीज आप लोगों को याद करनी है, पूरा बिहार का जो लोकल कल्चर है वो ध्यान रखना है सभी लोगों को। बिहुला फेस्टिवल कौन से जिले में मनाया जाता है? लोकल क्वेश्चन बिल्कुल, ठीक है ना। बिहुला फेस्टिवल कौन से जिले में मनाया जाता है? बिहुला, आंसर बताइए फटाफट से। Where is the Bihula festival celebrated? Guys इसका सही जवाब आप सभी को मेरे ख्याल से देना होगा। That is the right answer क्या होगा इसका? ऑप्शन नंबर ए होगा। हाँ जी, ऑप्शन नंबर ए होगा, भागलपुर, ठीक है ना। तो ये आसान क्वेश्चन है, ये आसान क्वेश्चन है। Next question, Raja Radhika Raman Prasad Sinha, right, Raja Radhika Raman Prasad Sinha, writer of Hindi literature, was born at which place in Bihar? कहां पर जन्म हुआ था राधिका रमन प्रसाद सिन्हा का? बताइए सर, बिहार में कहां पर जन्म हुआ था राजा राधिका रमन प्रसाद सिन्हा का? ठीक है, आंसर फटाफट से। ऑलराइट, तो गाइज अभी देखिए मेरे ख्याल से आधुनिक इतिहासकारों में, मतलब सब, सॉरी, आधुनिक साहित्यकारों में बिहार के काफी मशहूर जो हैं साहित्यकार माने जाते हैं और इनका जन्म स्थान है पटना शहर, राइट, पटना शहर है और सिविल इंजीनियर रहे हैं ये अपने करियर में, ठीक है ना। ना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई? Kisan Sabha was organised in 1922 Mohammad Zubair by Mohammad Zubair and Shri Krishna Singh. कहां पर आयोजित की गई थी किसान सभा? फटाफट बताइए। मोहम्मद जुबैर और श्री कृष्णा सिंह के द्वारा कहां पर ऑर्गेनाइज की गई थी? सर जी, जिन लोगों को ऑप्शन ए मधुबनी लगता है, I think बहुत लोगों को मधुबनी लग रहा है गाइस, पटना आंसर होगा, पटना, ठीक है ना। Okay, Patna is the right answer. इसका आंसर बताइए फटाफट। मोहम्मद जुबैर और श्री कृष्णा सिंह के द्वारा 1922 में किसान सभा की आयोजना कहां पर की गई थी? राइट, बताइए फटाफट।
तो गाइस इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा, मुंगेर होगा। ये तो मतलब पुराना क्वेश्चन है, रिपीट भी हो चुका है मेरे ख्याल से। ओके, तो that is the right answer option number D, Munger. In some villages of the North Champaran, right, Raiyat volunteers were played an important role. They played an important role in the spread of the उत्तरी चंपारण के कुछ गांवों में रैयत स्वयंसेवकों ने निम्न में से किसके प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, बताइए। रैयत वॉलंटियर्स। ऑलराइट, तो गाइस इसका आंसर क्या होता है हम लोग को देख लेते हैं इसको फटाफट से। देखिए ध्यान रखिएगा, यहाँ पर रैयत वॉलंटियर्स की अगर बात करते हैं तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा। असहयोग आंदोलन दरअसल में क्या होता है, उत्तरी चंपारण के इलाके में, राइट, उत्तरी चंपारण के इलाके में गांधी जी के उस मूवमेंट से प्रभावित होने के बाद किसान आंदोलनों में काफी तेजी आती है और रैयत जो है यानी कि किसान जो है वो वॉलंटियर्स के तौर पर स्वदेशी और सॉरी बॉयकॉट के और स्वदेशी के आह्वान में, ठीक है ना, जब महात्मा गांधी अपना असहयोग आंदोलन स्टार्ट करते हैं तो वो उसमें शामिल हो जाते हैं। मैंने बॉयकॉट और स्वदेशी शब्द का प्रयोग किया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो सिर्फ 1905 के आंदोलन में प्रयोग किया गया था। बॉयकॉट और स्वदेशी का जो मंत्र था ये 1919 में भी इसका प्रयोग किया गया था, ठीक है ना, 1920 मतलब यहाँ पर, ठीक है ना, गॉट इट। तो गाइज इसी वजह से answer option number, option number C होगा, ठीक है ना। तो गाइज बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, और उम्मीद करता हूँ कि सेशन जो है आप लोग ने अच्छे से सॉल्व किया होगा। अगर नहीं किया है तो आप अटेम्प्ट कर सकते हैं इसके बाद में भी। और अगर किसी प्रकार की क्वेरीज व क्वेश्चंस या डाउट्स हैं तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पर, हमारे काउंसलर के साथ, अ, मदद ले सकते हैं। और अगर आपको ये नंबर नहीं दिख रहा है जो कि मेरे पीछे हिडन हुआ है तो अब आपको जरूर दिख गया होगा। ऑलराइट, बट, uh, आई होप कि आप लोगों ने अगर थोड़ी बहुत गलतियाँ भी की होंगी सो डोंट वरी, लगातार प्रैक्टिस करते रहिए, एग्जाम बहुत ज्यादा दूर नहीं है और, uh, आप लोगों की सफलता में कोई भी कोर कसर बाकी नहीं छोड़ी जाएगी। तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अगर क्लास अच्छी लगी हो तो गाइस प्लीज इसको लाइक भी जरूर करिएगा। लाइक और सब्सक्राइब करने का यार कोई भी है ना आपकी मेहनत नहीं लगती है, तो कर दीजिए फटाफट से, ठीक है ना, बिना संकोच शेयर भी कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का सेशन के साथ बने रहने के लिए, और गुड नाइट एवरीबॉडी, नमस्कार, थैंक यू सो मच।